पिछले काफी समय से भारतिय क्रिकेटर हार्दिक पांडिया सुर्ख्यों में बने हुए हैं पहले कॉफी बितकरण में महिलाओं पर विवादित बयान दिया तो अब वो अपनी एक्स गर्ल्फ्रेंड एली अवराम की वज़े से सुर्ख्यों में हैं दरसल बॉलिवड एक्टरेस एली अवराम बार बार हार्दिक के साथ अपना नाम जुड़ने से काफी गुस्से में हैं काफी समय से अपनी होटनस और अफेर को लेकर सुर्ख्यों में बनी रहने वाली एली ने हार्दिक को लेकर अपनी चुप़ी तोड़ी है एली ने बताया है कि आखर इस रिष्टे की सच्चाई क्या थी जी हाँ हाल ही में एली ने कहा कि मुझे काफी दुख हुआ है इन खबरों से हमारे बीच जो कुछ भी था वो काफी पहले ही खत्म हो चुका है ये तकरीबन साल भर पहले ही खत्म हो गया था इसी के साथ एली से जब पूछा गया कि क्या वो हार्दिक से शादी नहीं करने वाली है तो इसके जवाब में उन्होंने कहा कि हां मैं हार्दिक पांडिया से शादी नहीं करने जा रही हूँ इसके आगे जब एली से पूछा गया कि क्या हार्दिक ने उनसे फोन करके इस अफवाप पर बात की तो एली ने कहा कि नहीं उन्होंने नहीं की अब हम एक दूसरे के संपर्क में नहीं है उमीद करती हूँ कि इसके आगे से हार्दिक से जड़ा कोई भी सवाल मुझे तक ना आए मैं नहीं चाहती कि लोग मुझसे रेड कार्पिट पर उसके बारे में कोई भी सवाल करें मैं नहीं पर उसके बारे मुझसे बारे में नहीं है मैं नहीं है मैं नहीं है